वेलकम स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। और यहाँ पर इस वीडियो में हम लोग पढ़ रहे हैं क्लास नाइन्थ के Geography के चैप्टर नंबर फर्स्ट को, जिसका नाम है India size and location. और यहाँ पर इस वीडियो के साथ हम लोग क्लास नाइन्थ के Geography की शुरुआत कर रहे हैं। यहाँ पर इस चैप्टर को इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे NCERT किताब की मदद से लाइन बाय लाइन explanation के साथ, और इसके साथ ही जल्दी मैं वीडियो डाल दूंगा जिसमें notes के साथ पूरे चैप्टर को एक्सप्लेन किया जाएगा, तो वो वीडियो भी आप जाकर के देख लीजिएगा। तो यहां पर सबसे पहले सवाल आता है कि इस चैप्टर में हम पढ़ना, पढ़ने क्या वाले हैं, क्या हमें टॉपिक पढ़ना है यहां पर। तो यहां पर हमें इस चैप्टर में India के बारे में पढ़ना है, India के बेसिक Geography के बारे में पढ़ना है कि भाई India का size कितना है, India वर्ल्ड में कहां लोकेटेड है, India के आस पड़ोस में कौन-कौन से देश हैं, अगल-बगल कौन-कौन से सागर हैं, ये सब चीजें यहां पर हम लोग जानने वाले हैं। और एक तरीके से आप जब क्लास नाइन्थ के अपने सिलेबस को देखते हैं Geography के, तो यहां पर आपको पता चलता है कि आप India के Geography से रिलेटेड चीजें पढ़ने वाले हैं। जैसे हम लोग पहला chapter India size and location पढ़ेंगे, दूसरे चैप्टर में हम लोग India के अलग-अलग फिजिकल फीचर्स को पढ़ेंगे, फिर drainage, climate, natural vegetation, population, इन चीजों की बात हम लोग यहां पर पूरे नाइन्थ के Geography में करने वाले हैं। तो आइए इस चैप्टर को शुरू करते हैं और यहां पर हम लोग सबसे पहले देख लेते हैं जो इंट्रोडक्शन दिया गया है चैप्टर का। यहां पर कहता है कि India is one of the ancient civilization in the world. It has achieved multifaceted socio economic progress during the last five decades. अब ये चीज तो आपको पहले से पता है, आप पिछले कुछ सालों में हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, सिक्स सेवन एट क्लास में आप हिस्ट्री पढ़ चुके हैं, तो आपको पता है कि हमारे देश का जो सिविलाइजेशन है वो एंशिएंट सिविलाइजेशन है। आपने पीछे के क्लासेस में, क्लास सिक्स में आपने इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा, उसके बाद आपने पढ़ा, अ, वैदिक सिविलाइजेशन, फिर एक तरीके से आगे बढ़ते गए और आपको कुछ ना कुछ यहां पर मिलता गया कि यहां पर लोग रहते थे, कुछ ना कुछ करते थे, और यहां पर हमारा जो सभ्यता है, सिविलाइजेशन है, वो एक प्रकार से दुनिया में एंशिएंट है। ठीक है, अब यहां पर कहता है कि पिछले पचास सालों में, अब यहां पर पचास साल फाइव डिकेड की बात कर रहा है, लेकिन ये एक तरीके से दिखाना चाहता है कि जब से हमारा देश आजाद हुआ है, उस आजादी के बाद से हमारे देश में तरह-तरह की चीजों में डेवलपमेंट हुआ है। जैसे कि अगर हम लोग एग्रीकल्चर को देख लें, इंडस्ट्री देख लें, टेक्नोलॉजी देख लें, इकोनॉमिक डेवलपमेंट देख लें, हर मामले में हम आगे बढ़ चुके हैं और बहुत अच्छा प्रोग्रेस हम शो कर रहे हैं। और इसके साथ ही India जो है पूरे वर्ल्ड के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है और वर्ल्ड हिस्ट्री में बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है India का। और साथ में ज्योग्राफिकली भी बात करें तो India वर्ल्ड के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहां पर बहुत ज्यादा बायोडाइवर्सिटी भी है और तरह-तरह के प्रजाति रहते हैं और बहुत बड़ी जनसंख्या भारत में रहती है पूरी दुनिया की। ठीक है, तो आइए हम लोग चैप्टर का पहला टॉपिक पढ़ते हैं, समझते हैं। सबसे पहले आपको समझना है Location, कि भाई हमारा जो देश है, भारत देश है, ये दुनिया में कहां लोकेटेड है, भाई कहां पे है दुनिया में। जैसे आपको सबसे पहले आप अगर देखें तो बचपन में आप छोटे होंगे तो किसी भी बच्चे को सबसे पहले उसके माँ-बाप का नाम सिखाया जाता है, फिर आस पड़ोस के जो अंकल आंटी वगैरह होते हैं उनसे परिचय करवाया जाता है, फिर उनको एड्रेस भी बताया जाता है कि भाई तुम कहाँ रहते हो, कौन हो तुम। उसी प्रकार से हम लोग अपने देश के बारे में सबसे पहले क्या जानने वाले हैं कि भाई हमारा देश लोकेटेड कहाँ है पूरी दुनिया में। तो यहां पर अगर हम लोग बात करें India की, तो India हमारा लाई करता है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में। अब ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर का क्या कंसेप्ट है, इसका क्या मतलब है भाई, तो इसको आइए जरा सा हम लोग समझते हैं। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो यहां पर यह हमारा अर्थ है, ठीक है, अर्थ है। अर्थ के बारे में आपको पता होगा कि यहां पर हमारे अर्थ में कुछ हम लोग इमेजिनरी लाइंस खींचते हैं ताकि हम लोग Location का, टाइम का सही से अंदाजा लगा सकें। यहां पर आपको पता है कि हमारे अर्थ पर एक इमेजिनरी लाइन है जिसको कि हम लोग इक्वेटर बोलते हैं, इक्वेटर। और इक्वेटर के बारे में आपको पता है कि इक्वेटर हमारे अर्थ के बीचों बीच से गुजरता है। नॉर्थ पोल और साउथ पोल के बिल्कुल बीचों बीच से इक्वेटर गुजरता है, जिसको कि जीरो डिग्री हम लोग लैटिट्यूड भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखिए, ये जो इक्वेटर है ये हमारे अर्थ को दो हिस्सों में बांट रहा है, एक हमारा नॉर्थ वाला हिस्सा, ऊपर वाला हिस्सा, और एक साउथ वाला हिस्सा, नीचे वाला हिस्सा। तो यहां पर इस इक्वेटर के ऊपर वाला जो हमारा हिस्सा है ये हमारा क्या हो जाता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर हो जाता है, और इस इक्वेटर के नीचे वाला हिस्सा जो होता है वो हमारा सदर्न हेमिस्फीयर हो जाता है। हेमिस्फीयर, पूरा अर्थ हमारा स्फीयर है, उसका आधा। तो ये हमारा India कहां लाई करता है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है, यानी इक्वेटर के ऊपर पूरी तरीके से लाई करता है। ये पहली पॉइंट, पहला बात आपको क्लियर हो गया, ठीक है। इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर कहता है कि the main land extends between latitudes 8 degree 4 minute and 37 degree 6 minute north and longitude 68 degree 7 minute east and 97 degree 25 minute east, ठीक है। अब यहां पर देखिए आ गया लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का बात। लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड क्या होता है, इनका क्या यूज है, आप पीछे के क्लासेस में अच्छी तरीके से पढ़ चुके हैं, लेकिन मैं यहां पर शॉर्ट में आपको बता दूंगा कि भाई लैटिट्यूड क्या होता है, लॉन्गिट्यूड क्या होता है, ताकि आपका एक प्रकार से रिवीजन हो जाए, आपको चीजें याद हो जाएं। अब यहां पर देखिए, हमने बात की किस चीज की, इक्वेटर की, कि भाई इक्वेटर क्या है, एक हमारा इमेजिनरी लाइन है जिसको कि हम लोग अर्थ के बीचों बीच ड्रॉ करते हैं, जो कि अर्थ को बिल्कुल बराबर दो भागों में बांटता है। ये एक प्रकार का लैटिट्यूड है। तो लैटिट्यूड है मतलब क्या, मतलब कि ये जो लाइन है इमेजिनरी लाइन, ये हमारा ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में यहां पर खींचा गया है और यहाँ पर इसी लाइन के पैरेलल में और भी लाइंस हम लोग खींचते हैं, जैसे कि यहाँ पर एक लाइन खींचा वन डिग्री, दूसरा, तीसरा, चौथा, ऐसे करते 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 हम लोग नॉर्थ पोल तक जाते हैं और नॉर्थ पोल हमारा 90 डिग्री हो जाता है नॉर्थ, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर इक्वेटर जो कि एक प्रकार का सर्कल है, हमारे अर्थ के चारों तरफ से खींचा गया एक इमेजिनरी लाइन है, उसी के पैरेलल में हम लोग सर्कल्स ड्रॉ करते हैं। यानी कि एक डिग्री, वन डिग्री जो हमारा वन डिग्री नॉर्थ जो हमारा यहाँ पर लैटिट्यूड होगा वो जीरो डिग्री के पैरेलल होगा और वहाँ पर वो एक प्रकार का सर्कल फॉर्म करेगा। Two degree, three degree, four degree करते करते हम लोग नाइंटी डिग्री तक पहुँचेंगे। ये हमारा नॉर्थ साइड में हो गया। इसी प्रकार से अगर हम लोग साउथ साइड में जाएँ तो यहाँ पर हमारा one degree, two degree, three degree, four degree खींचते खींचते हम लोग 90 तक पहुँचेंगे और यहाँ पर 90 हमारे हो जाएँगे इस तरफ, समझ गए। तो 90 डिग्री साउथ हो जाएगा, ऊपर हमारा नॉर्थ हो गया, नीचे हमारा साउथ हो गया। अब यहाँ पर एक सवाल है जो कि पिछले कई सालों से ये मैं टॉपिक पढ़ाता हूँ ना तो लोगों को डाउट हो जाता है, स्टूडेंट को डाउट हो जाता है कि भाई यहाँ पर लैटिट्यूड्स की संख्या कितनी है टोटल। तो भाई लैटिट्यूड की संख्या बहुत सारे बच्चे सोचते हैं कि 180 है, कि भाई 90 ऊपर 90 नीचे 180 हो गया, लेकिन रियलिटी में 181 होता है। कैसे भाई? यहाँ पर देखो लैटिट्यूड आपने 1 2 3 करते करते 90 तक आप गए और इधर भी 90 तक गए, तो कितना हुआ 90 प्लस 90, लेकिन एक और आपका लैटिट्यूड है वो है 0 डिग्री। 0 डिग्री भी तो लैटिट्यूड है ना, वो अलग से है, तो उसको भी अगर हम लोग ऐड करेंगे तो हमारा कितना हो जाएगा, 181 हो जाएगा। टोटल कितने लैटिट्यूड हैं, 181 है, ठीक है। 0 डिग्री हमारा हो गया, उसके बाद ऊपर 90 और नीचे 90, ठीक है। तो लैटिट्यूड आपको क्लियर हो गया। लैटिट्यूड ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में खींचा गया एक प्रकार का इमेजिनरी लाइन है जो कि हमारे इक्वेटर के पैरेलल खींचा जाता है और ये एक प्रकार का सर्कल फॉर्म करता है अर्थ के चारों ओर, अर्थ के सरफेस के ऊपर, ठीक है। <coughs> और हां एक और चीज कि भाई यहाँ पर हमने India का location क्या पढ़ा लैटिट्यूड के मामले में, India का location है लैटिट्यूड के मामले में 8 डिग्री 4 मिनट नॉर्थ से लेकर 37 डिग्री 6 मिनट ईस्ट। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो यहाँ पर 0 डिग्री के ऊपर हमारा नॉर्थ है, तो भाई पूरी तरीके से India हमारे इस नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आता है, इक्वेटर के ऊपर वाले हिस्से में आता है। अब यहाँ पर बात आ जाता है लॉन्गिट्यूड का कि भाई लॉन्गिट्यूड क्या है। तो भाई जिस प्रकार से हम लोगों ने लैटिट्यूड खींचा उसी प्रकार से हम अपने अर्थ पर एक और प्रकार का इमेजिनरी, इमेजिनरी लाइन खींचते हैं जिसको कि हम लोग लॉन्गिट्यूड बोलते हैं।
अब ये जो लॉन्गिट्यूड होता है ये हमारे लैटिट्यूड से थोड़ा सा डिफरेंट होता है। कैसे डिफरेंट होता है? तो वहां पर हम लोग एक प्रकार से सर्कल ड्रॉ करते थे, यहां पर हम लोग सर्कल ड्रॉ नहीं करते हैं, यहां पर हम लोग सेमी सर्कल ड्रॉ करते हैं। कैसे? तो यहां देखिए, यहां पर हम लोगों के लिए वहां पर तो इजी था कि भाई जीरो डिग्री हमारा इक्वेटर होता था, उसके पैरेलली तुम लाइन खींच दो, हो गया। लेकिन यहां पर थोड़ा सा प्रॉब्लम था। यहां पर प्रॉब्लम को सॉल्व किया गया इस प्रकार से कि एक लाइन को हम लोगों ने जीरो डिग्री मान लिया। कौन से लाइन को भाई? तो भाई हमारे दुनिया में लंदन के ग्रीनविच से एक रेखा गुजरती है, जो कि है हमारा कौन सा रेखा, जो कि है हमारा प्राइम मेरिडियन। जो जीरो डिग्री रेखा है ना, longitude, zero degree line longitude, वो हमारा कहलाता है प्राइम मेरिडियन, और वो लंदन के ग्रीनविच से गुजरती है। अब लंदन के ग्रीनविच से गुजरती है, यहां देखिए, यहां पर आपका लंदन है, इस लंदन के ग्रीनविच से गुजरती है, तो इस लाइन के ईस्ट डायरेक्शन में और वेस्ट डायरेक्शन में हमारे यहां पर कैलकुलेट होते हैं। जिस प्रकार से हम लोगों ने लैटिट्यूड किया उसी प्रकार से जीरो डिग्री, जीरो डिग्री तो प्राइम मेरिडियन हो गया, one degree, two degree, three degree, four degree करते करते हम कहां तक जाएंगे, 180 डिग्री तक जाएंगे। ठीक है, इसी प्रकार से अगर हम लोग वेस्ट, ये ईस्ट डायरेक्शन हो गया, इसी प्रकार से इस तरफ बढ़ें तो इस तरफ हमारा 180 डिग्री हम लोग फिर से बनाएंगे, 180, तो यहां पर फिर से हमारा 180 डिग्री वेस्ट तक जाएगा। अब यहां पर देखिए एक चीज थोड़ा सा ध्यान रखना है कि भाई लॉन्गिट्यूड की संख्या कितनी है। लॉन्गिट्यूड की संख्या की अगर हम लोग बात करें तो लॉन्गिट्यूड की संख्या है 360। कैसे 360 संख्या है भाई, कैसे 360 है? तो यहां देखिए 180 इधर से गए, 180 इधर से गए, तो 360 होना चाहिए। लेकिन यहां पर ध्यान दीजिए एक चीज है कि जो 180 डिग्री लाइन होता है ना, 180 डिग्री लाइन, वो हमारा सेम होता है। इसका 180 और इसका 180 एक ही लाइन है, वो दो लाइन नहीं है, एक ही लाइन है, समझ गए? तो उसको जब आप जोड़िएगा तो आपको 360 मिलेगा। ठीक है, तो यहां पर आपका हो गया लॉन्गिट्यूड, यहां पर मैंने शॉर्ट में आपको यह भी बता दिया। अब यहां पर देखिए इन दोनों लाइंस को एक साथ यूज किया जाता है, तब जाकर हम लोग किसी भी पॉइंट का, किसी भी लोकेशन का हम लोग एड्रेस आसानी से निकाल सकते हैं लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड के जरिए, समझ गए? तो यहां पर हमारा ये दोनों मिलकर के काम करते हैं, जिससे कि हम लोग किसी भी पॉइंट का एड्रेस निकाल सकते हैं। जैसे आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री पढ़ा होगा, जहां पर ग्राफ वगैरह बनाया जाता है, उसी प्रकार का सिस्टम यहां पर ये काम करता है। अब यहां पर देखिए, यहां पर आपको एक और चीज है कि लॉन्गिट्यूड में हमने बात किया 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट से लेकर 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट। यहां देखो, ये नक्शा देखो, समझ में आएगा। यहां पर देखो इक्वेटर तो तुमको इस प्रकार से जीरो डिग्री जा रहा है, ये हो गया जीरो डिग्री। अब प्राइम मेरिडियन यहां देखो जीरो डिग्री जा रहा है यहां से, तो जीरो डिग्री जो है उसके ईस्ट डायरेक्शन में India लाई करता है, India यहां पर है तो हमारा ईस्टर्न हेमिस्फीयर में India लाई करता है। और लैटिट्यूड के हिसाब से नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। तो देख रहे हो पूरी तरीके से हमारा ईस्टर्न और नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में यहां पर लाई कर रहा है India. क्लियर बात है? तो ये चीज क्लियर हो गया, ज्यादा कुछ डाउट मुझे नहीं लगता है कि तुम लोगों को होगा। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं। आगे यहां पर बात की गई है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में भी तुमको पहले से पता होगा कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होता है 23 डिग्री 30 मिनट नॉर्थ, ठीक है। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है भाई? देखिए हमारे जो लैटिट्यूड्स हैं उनमें से कुछ लैटिट्यूड बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, उनका कुछ ज्योग्राफिकल सिग्निफिकेंस होता है। उनमें से एक है हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और बाकी कौन-कौन से हैं यहां पर देख सकते हो। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हो गया, इसके अपोजिट साइड में साउथ में हो गया हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, इसके बाद आर्कटिक सर्कल हो गया और अंटार्कटिक सर्कल हो गया। ये चार बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इनमें से जो हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर हमारे India से पास करता है और India को लगभग दो बराबर भागों में डिवाइड करता है। अब यहां पर अगर मैं India का नक्शा दिखाऊं तो यहां पर देख सकते हो कि India के बिल्कुल बीचों बीच से यहां से हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजर रहा है। अब ट्रॉपिक ऑफ कैंसर किस किस राज्य से गुजरता है ये एक प्रकार से इंपॉर्टेंट है, तो तुम यहां से ध्यान रख सकते हो कि किस किस राज्य से गुजरता है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ठीक है। तो यहां पर अगर मैं आगे बढ़ूं तो आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर कहता है कि to the south east and south west of the mainland the Andaman and Nicobar Islands and the Lakshadweep island in Bay of Bengal and the Arabian Sea respectively. तो यहां पर क्या है, यहां पर हमारे देश के नॉर्थ वेस्ट, कहां कहां भाई, सॉरी साउथ ईस्ट और साउथ वेस्ट में तुम जब जाओगे, यानी कि यहां तुम भारत का नक्शा देखो, यहां पर हमारा ये मेनलैंड हो गया। मेनलैंड कहने का क्या मतलब है? मेनलैंड कहने का मतलब है कि ये जो मुख्य भूमि का हिस्सा है ना, ये जो जमीन वाला हिस्सा, इसकी बात करता है। क्योंकि हमारे देश में ये आइलैंड्स भी आते हैं, तो इन आइलैंड्स को इंक्लूड करके पूरा India बनता है। लेकिन जब हम मेनलैंड India बोलते हैं ना, तो हम इस वाले हिस्से को डिनोट कर रहे हैं, इस वाले हिस्से की बात कर रहे हैं। अब कहता है कि देखो भाई, हमारे India के तुम जब नॉ सॉरी साउथ ईस्ट में जाओगे, साउथ ईस्ट में जाओगे तो बे ऑफ बंगाल पड़ता है। बे ऑफ बंगाल में है अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स, और यहां पर जब साउथ वेस्ट में जाओगे तो यहां पर हमारा लक्षद्वीप आइलैंड पड़ता है, ठीक है। तो ये भी India का पार्ट है, इनका भी लोकेशन तुमको ध्यान रखना जरूरी है, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे यहां पर क्या कहता है, कहता है कि सदर्न मोस्ट पॉइंट, अब India का सदर्न मोस्ट पॉइंट के बारे में बताया जा रहा है कि सदर्न मोस्ट पॉइंट हुआ करता था इंदिरा पॉइंट, जो कि 2004 के सुनामी में डूब गया है।
तो एक प्रकार से तुम्हारा Location क्लियर हो गया कि भाई India का Location क्या है, वर्ल्ड में कहां पर India है, तुम अब एक तरीके से खोज सकते हो। इस नक्शे को देखोगे तो तुमको आसानी से समझ में आ जाएगा, याद हो जाएगा। अब इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं और India के Size की बात करते हैं। यहां पर कहता है Size के बारे में, the land mass of India has an area of 3.28 million square kilometre. तो India का Size ध्यान रखना, कितना Size है भाई, 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर India का Size है। और India का जो टोटल area है, मतलब India का जो ये area है, Size के area 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर, ये वर्ल्ड के पूरे जमीन का टोटल लैंड area का कितना है, 2.4% है। कितना, 2.4% है टोटल लैंड area का, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि India is the seven largest, seventh largest country of the world. India seventh largest country है वर्ल्ड का। अब सेवेंथ लार्जेस्ट कैसे है भाई? India से बड़े छह देश हैं, कौन कौन से हैं? Russia, Canada, USA, China, Brazil, Australia और उसके बाद India. दुनिया का सबसे बड़ा देश कौन सा देश है? रशिया देश है, ठीक है, क्लियर बात है। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे बात करता है कि India has a land boundary of about 15,200 kilometer and total length of the coastline of the mainland including Andaman and Nicobar Lakshadweep is seven, 7,516.6 kilometer. ये India के बाउंड्री की बात करता है। India के दो प्रकार के बाउंड्री हो गए, एक आपका हो गया लैंड बाउंड्री। लैंड बाउंड्री मतलब क्या? ऐसे, ऐसा बाउंड्री जहां से आप जमीन से एक देश से दूसरे देश में जा सकते हैं। जैसे India और पाकिस्तान का जो बाउंड्री है वो कैसा बाउंड्री है? लैंड बाउंड्री है। India चाइना का बाउंड्री कैसा है? लैंड बाउंड्री है। India नेपाल का बाउंड्री कैसा है? लैंड बाउंड्री। भूटान के साथ, बांग्लादेश के साथ कैसा बाउंड्री है? लैंड बाउंड्री। आप जमीनी सीमा वहां पर है। टोटल लेंथ कितना है भाई? टोटल लेंथ है हमारा 15,200 किलोमीटर। ये चीज आप यहां पर देख सकते हैं। और टोटल जो टोटल जो हमारा बाउंड्री है, लैंड बाउंड्री और सी बाउंड्री मिला करके वो है इतना 222,716.6 किलोमीटर। अब यहां पर देखिए India का सी बाउंड्री की बात की जा रही है तो सी बाउंड्री टोटल कितना है? 7,516.6 किलोमीटर। यहां गुजरात से जो कोस्ट लाइन शुरू होता है वो इस प्रकार से जाते जाते बंगाल तक जाता है और साथ में जितने भी आइलैंड्स हैं उन सब आइलैंड्स के भी कोस्ट लाइन को जब हम लोग ऐड कर देते हैं तब हमारा ये कोस्ट लाइन हमें मिलता है 7,516.6 किलोमीटर। लेकिन अगर हम लोग सिर्फ India के मेन लैंड की बात करें, मेन लैंड का जो कोस्ट लाइन है वो कितना है? 6100 किलोमीटर। ठीक है, तो ये भी आपको क्लियर होगा, इसमें भी कुछ डाउट नहीं होगा। अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे कहता है कि India is bounded by the young fold mountains in the north west, north and north east. India तीन तरफ से यंग फोल्ड माउंटेन से घिरा हुआ है। यंग फोल्ड माउंटेन मतलब किसकी बात कर रहा है ये? हिमालय की बात कर रहा है। तो यहां पर ये देखो नक्शा, इसमें भारत का नक्शा है, भारत के अलग-अलग इलाकों को दर्शाया गया है। तो India के तुम्हारे नॉर्थ में क्या है भाई? हिमालय है। नॉर्थ ईस्ट में क्या है? ये पूरा इस प्रकार से हिमालय है। हिमालय आगे यहां तक फैला हुआ है और यहां पर और दूसरे प्रकार के पर्वत हैं, पर्वत श्रृंखलाएं जो इधर फैली हुई हैं। तो तीन तरफ से हम लोग एक प्रकार से पहाड़ों से घिरे हुए हैं, ठीक है। तो यहां पर ये किस प्रकार के माउंटेन है? यंग फोल्ड माउंटेन कौन से माउंटेन की बात कर रहा है? हिमालय की बात कर रहा है। अब यहां पर कहता है कि south of about 22 degree north latitude it begins to taper and extend toward the Indian Ocean, dividing it into two seas, the Arabian Sea on the west and the Bay of Bengal on the east. कहता है कि देखो, जब तुम भारत का नक्शा देखोगे तो भारत के नक्शे में जब तुम देखोगे कि भाई 22 डिग्री जो लैटिट्यूड है, यहां पर अगर तुम पहुंचो, यहां से हमारा जो देश है वो पतला होने लगता है, संकरा होने लगता है। यहां पर चौड़ाई ज्यादा है, लेकिन धीरे-धीरे चौड़ाई कम होने लगती है। और यहां पर ये एक प्रकार से जो हमारा इंडियन ओशियन है उसमें बाहर की ओर निकला हुआ है, और इंडियन ओशियन को यहां पर ये दो हिस्सों में बांट देता है। एक तरफ हमारा अरेबियन सी हो जाता है, यहां पर अरेबियन सी हो जाता है, और इस तरफ बे ऑफ बंगाल हो जाता है। सिंपल सी बात है, कुछ इसमें ज्यादा टफ तो है नहीं। अब इसके बाद आगे बढ़ें तो आगे यहां पर कहता है कि look at figure 1.3 and note that the latitudinal and longitudinal extent of the mainland is about 30 degree. Despite this fact the east west extent appears to be smaller than the north south extent. अब यहां पर कहता है कि देखो, जब तुम यहां पर India का एक्सटेंट देखोगे, मतलब कि यहां पर लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड का विस्तार देखोगे, तो दोनों तरफ से लगभग हमारा 30 डिग्री है, और दोनों तरफ से तुम अगर लंबाई भी देखते हो, हमारा नॉर्थ साउथ जो लेंथ है India का वो है 3214 किलोमीटर, और हमारा ईस्ट वेस्ट जो लंबाई है India का एक्सटेंड है वो है 2933 किलोमीटर। अब थोड़ा सा अंतर है लेकिन लगभग बराबर है। लेकिन तुम जब नक्शा देखोगे भारत का तो तुमको लगेगा कि इधर से लंबाई ज्यादा है और इधर से लंबाई कम है, जबकि एक प्रकार से इस तरफ लंबाई और ऐसे लंबाई क्या है, एक प्रकार का बराबर है। समझ गए? तो यहां पर यह चीज तुमको थोड़ा सा मैप पर हाईलाइट करवाया है, ठीक है। अब आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहता है कि from Gujarat to Arunachal Pradesh there is a time lag of 2 hours, Hence, time along the standard meridian of India, 82 degree 30 minute east, passing through Mirzapur in Uttar Pradesh, is taken as the standard time for the whole country. The lang-, lang-, latitudinal extent influences the duration of day and night as one moves from south to north. अब यहां पर कहता है कि देखो, जब तुम भारत को देखते हो तो भारत का एक्सटेंड कितना है भाई, 30 डिग्री लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंड है, ठीक है।
मतलब यहां पर जो विस्तार है हमारे देश का वो कितना है, थर्टी डिग्री है टोटल। तो भाई थर्टी डिग्री है और इस वजह से क्या होता है, दो घंटे का टाइम लैग हमें देखने को मिलता है। मतलब इसका क्या है, मतलब यहां पर अगर हम लोग भारत में देखें तो यहां पर जिस समय में सूर्योदय होता है, जब सनराइज होता है, उसके दो घंटे के बाद यहां पर सनराइज होता है। इस जगह पर यहां पर दो घंटे के बाद सनराइज होता है। यहां जब सनसेट होगा तो इसके दो घंटे के बाद यहां पर सनसेट होगा। और इस चीज की वजह से यहां पर क्या किया गया है, टाइम मैनेजमेंट को सही रखने के लिए हमारे देश में एक स्टैंडर्ड मेरिडियन लिया गया है जो कि है 82 एंड हाफ डिग्री ईस्ट, ठीक है। ये हमारे देश का स्टैंडर्ड मेरिडियन है जो कि मिर्जापुर से पास करता है और यहां के हिसाब से पूरे देश का हमारा टाइम चलता है, पूरा देश यहां के टाइम को फॉलो करता है, मैनेज करता है। क्यों? क्योंकि भाई विस्तार बहुत ज्यादा है, टाइम में मैनेजमेंट में प्रॉब्लम ना हो, इसलिए एक स्टैंडर्ड टाइम को हम लोग लेते हैं, पूरा देश एक ही टाइम को फॉलो करता है, ठीक है। अब यहां पर सोचोगे कि भाई India के लिए ऐसा टाइम है स्पेशल क्या? नहीं, दुनिया के हर देश में यह कंसेप्ट फॉलो होता है। दुनिया के हर देश में टाइम जोन्स बनाए जाते हैं और हर एक देश का अपना अपना टाइम जोन होता है जो कि वो देश फॉलो करता है। जैसे अगर हम लोग India का देखें तो India के टाइम जोन को आईएसटी बोला जाता है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। इसी प्रकार से अगर तुम देखो तो जो मेन प्राइम मेरिडियन जहां पर है, जीरो डिग्री लॉन्गिट्यूड है, वहां का जो टाइम जोन है उसको जीएमटी बोला जाता है। अमेरिका का अलग होगा, रसिया का अलग होगा, हर देश का अलग होगा, समझ गए। तो यहां पर बात है कि ये जो मेरिडियन है इससे हम लोग India का टाइम मैनेज करते हैं, India का टाइम यहां से चलता है और इसके साथ ही पूरे दुनिया का टाइम चलाने के लिए हम लोगों का जो प्राइम मेरिडियन है उसके हिसाब से पूरी दुनिया का टाइम मैनेज होता है। मतलब कि प्राइम मेरिडियन जो है वहां पर जो जीएमटी टाइम है उससे हमारे देश का टाइम फाइव थर्टी मतलब साढ़े पांच घंटा आगे चलता है। वहां पर अगर दोपहर के बारह बज रहे हैं तो भारत में शाम का साढ़े पांच बजेगा, समझ गए। इस प्रकार से हम लोग पूरी दुनिया का टाइम मैनेज करते हैं लॉन्गिट्यूड्स का यूज करके, समझ गए। अब यहां पर अगर हम लोग देखें तो आपके मन में एक सवाल और होगा जो कि डाउट हो सकता है, क्लियर करना जरूरी है। वो ये है कि यहां देखो, जब तुम यहां पर देखते हो तो यहां पर कह रहा है कि दो घंटे का टाइम लैग होता है। दो घंटे का टाइम लैग कह तो होता है, मतलब क्या, दो घंटे बाद सूर्योदय होगा, सूर्यास्त होगा। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब यहां पर कैलकुलेशन किया जाता है तो सन के लाइट को एक डिग्री लॉन्गिट्यूड क्रॉस करने में चार मिनट का समय लगता है, चार मिनट का समय लगता है। और यहां पर हमारा एक्सटेंड कितना है हमारे देश का, थर्टी, थर्टी डिग्री है। तो थर्टी डिग्री इंटू फोर मिनट बराबर कितना हो गया, वन ट्वेंटी मिनट, समझ गए। एक सौ बीस मिनट लगते हैं सनलाइट को यहां से यहां पहुंचने में, समझ गए। तो यहां पर अगर हम लोग देखें तो दो घंटे का टाइम लैग इसलिए यहां पर बात किया जा रहा है।
अब यहां पर आगे बढ़े तो आगे हमारे सामने क्या कहता है, अब यहां पर कहता है कि why 82 degree 30 minute east has been selected as the standard meridian of India. तो भाई स्टैंडर्ड मेरिडियन के लिए इसलिए यूज किया गया है क्योंकि 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट जो है वो हमारे India का जो एक्सटेंड है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंड है, उसके बीचों बीच लाई करता है। जब तुम भारत के नक्शे को देखोगे तो जितना भारत का एक्सटेंड है उसके बीचों बीच हमारा लाई करता है 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट। अब यहां पर आगे कहता है कि what is the difference between the duration of day and night hardly felt at Kanyakumari but not so in Kashmir. अब यहां पर देखिए कहता है, ये पॉइंट, ये वाला पॉइंट को लिया है कि देखिए जब हम लैटिट्यूड के हिसाब से आगे की ओर बढ़ते हैं तो जो सनलाइट होता है ना, दिन का एक्सटेंड नाइट का एक्सटेंड में फर्क पड़ता है। कन्याकुमारी में अगर आप रहते हैं तो वो हमारा इक्वेटर के नजदीक होता है, वहां पर दिन और रात के समय का फर्क उतना ज्यादा नहीं होगा, साल में कभी भी आप देखें। लेकिन जैसे जैसे आप इक्वेटर से दूर जाएंगे, चाहे आप नॉर्थ में जाएं चाहे आप साउथ में जाएं, वैसे वैसे जो दिन और रात के समय का फर्क है सीजन के हिसाब से चेंज होता है। जैसे अगर आप कश्मीर में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, तो आप देखते हैं कि सर्दियों में दिन छोटा हो जाता है, सर्दियों में रातें बड़ी हो जाती है, गर्मी में दिन बड़ा हो जाता है, गर्मी में रातें छोटी हो जाती हैं। लेकिन अगर आप इक्वेटर पर चले जाते हैं या फिर इक्वेटर के आसपास के इलाके में रहते हैं तो वहां पर आपको इस प्रकार का कोई भी चेंज देखने को नहीं मिलेगा। समझ गए? अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे क्या कहता है, India एंड द वर्ल्ड। अब यहां पर India और India का वर्ल्ड के साथ रिलेशन, इस प्रकार की चीजों को हम देखने वाले हैं। कहता है कि the Indian land mass has a central location between the east and the west Asia. India is the southward extension of the Asian continent. अब यहां पर कहता है कि जब हम एशिया को देखते हैं तो एशिया के ईस्ट और वेस्ट के बीचों बीच हमारा India लाई करता है। ये देखिए एशिया का नक्शा है, एशिया के नक्शे को आप देख रहे हैं तो यहां से एशिया शुरू हो रहा है, यहां तक हमारा एशिया है, यहां तक, और इसके बीचों बीच आपको यहां पर India हमारा नजर आ रहा है, ठीक है। तो एक प्रकार से हमारा सेंट्रल लोकेशन हो गया ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। लेकिन जब हम नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में India का लोकेशन देखते हैं एशिया में, तो ये एक प्रकार से एक्सटेंडेड फील होता है कि भाई पूरा एशिया में ये हमारा बाहर की ओर निकला हुआ है, ये बाहर की ओर निकला हुआ है, ऐसा हमें फील होता है, ऐसा हमें दिखता है, ठीक है। तो ये हमारे एशिया के हिसाब से भी बातें हो गई। अब यहां पर आगे कहता है कि the trans Indian ocean routes which connect the countries of Europe in the west and countries of East Asia provide a strategic central location to India. अब यहां पर देखिए बात यह है कि जो हमारा देश है वो हमारा देश इंडियन ओशियन में है और इंडियन ओशियन एक प्रकार का बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड रूट है। यहाँ पर जो भी देश इस तरफ हैं, चाइना हो गया, जापान, कोरिया, थाईलैंड वगैरह, ये सब जो देश हैं यहाँ पर, और इस तरफ जो हमारा यूरोप हो गया, यहाँ पर अफ्रीका हो गया, अरब कंट्रीज हो गए, इन सब के बीच में जो कनेक्शन होता है वो इसी रूट से होता है। और इस रूट पर India का काफी प्रभाव है। इंडियन ओशियन पर India का प्रभाव इतना ज्यादा है कि इस ओशियन का नाम ही इंडियन ओशियन रख दिया गया, समझ गए। तो यहाँ पर इस प्रकार से ये हमारा बहुत ही स्ट्रेटेजिक लोकेशन है इंडियन ओशियन में India का, ये बहुत ही India के लिए इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम लोग आगे बढ़ते हैं तो आगे यहाँ पर क्या कहता है, कहता है कि note that the Deccan Peninsula protrudes into Indian Ocean, thus helping India to establish close contact with West Asia, Africa and Europe from the western coast and with South East and East Asia from eastern coast. No other country has a long coast line on the Indian Ocean as India has, and indeed it is India's eminent position in the Indian Ocean which justify the naming of ocean after it. Simple सी बात यहां पर कहता है, देखो जब तुम India को देखोगे, India का नक्शा देखोगे, India को देखोगे और वर्ल्ड नक्शा में India को तुम देखोगे तो तुमको यहां पर पता चलेगा कि India का जो ये दो कोस्ट लाइन है, एक हमारा ईस्ट साइड में कोस्ट लाइन इस डायरेक्शन में, यहां वाला कोस्ट लाइन, और एक इधर वाला कोस्ट लाइन, दोनों दोनों डायरेक्शन में कांटेक्ट बनाने के लिए, ट्रेड करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रूट हमें प्रोवाइड करते हैं। जैसे वेस्टर्न कोस्ट लाइन जो है, यहां से आसानी से हम अफ्रीका जा सकते हैं, यहां से अरब जा सकते हैं, यहां से हम लोग यहां पर स्वेज कैनल का यूज करके यूरोप से कनेक्ट कर सकते हैं। और इसी तरीके से हम लोगों का जो ईस्टर्न कोस्ट लाइन है, यहां से हम लोग जापान जा सकते हैं, चाइना आसानी से पहुंच सकते हैं और एक प्रकार से बहुत आसानी से हम दुनिया के लगभग हर हिस्से तक पहुंच सकते हैं। हमारा एक प्रकार से सेंट्रल लोकेशन है हमारे इस इंडियन ओशियन में। और इंडियन ओशियन में जितना बड़ा कोस्ट लाइन India का है और जितना स्ट्रेटेजिक लोकेशन India का है, उतना स्ट्रेटेजिक लोकेशन किसी और कंट्री का नहीं है। और इसी लोकेशन की वजह से इस ओशियन का नाम भी यहां पर इंडियन ओशियन रखा गया है, ठीक है। अब यहां पर इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं तो आगे यहां पर क्या कहता है कि since the opening of the Suez Canal in 1869 India's distance from Europe has been reduced by 7000 kilometre. अब यहां पर यह चीज कह रहा है कि देखो, जब पहले के जमाने में यहां पर हमारा ये स्वेज कैनाल नहीं बना था, तो स्वेज कैनाल नहीं बना था तो India से अगर किसी को यूरोप जाना होता था तो ऐसे पूरा घूम करके यूरोप जाता था और वो पहुंचता था। अंग्रेज जब भारत में पहली बार आए थे तो इसी रूट से होकर के आए थे।
लेकिन जब 1869 में स्वेज कैनाल खुल गया, वो बनकर तैयार हो गया, तो फिर यहां से जो इंडियंस हैं या फिर यूरोपियंस, वो यहां पर रेड सी से होते हुए, स्वेज कैनाल से होते हुए आसानी से यहां पर यूरोप तक पहुंच सकते हैं। और यहां पर यह डिस्टेंस करीब 7000 किलोमीटर कम हो गया है India और यूरोप के बीच में, ठीक है। तो यहां पर इसके बाद अगर हम लोग आगे देखें तो आगे यहां पर क्या कहता है, आगे तो यहां हो गया, आगे यहां आप बढ़ते हैं। कहता है कि India's contact with the world have continued through ages but her relationship through the land route are much older than her maritime contact. कहता है कि देखो India के साथ पूरे वर्ल्ड का रिलेशन बहुत पुराना है, हजारों हजार साल पुराना है। अगर तुम India, इंडस वैली सिविलाइजेशन के बारे में भी पढ़ते हो तो वहां पर भी तुम्हें पता चलता है कि वहां पर हम मेसोपोटो-, मेसोपोटामिया के सिविलाइजेशन या फिर किसी और दुनिया के हिस्से से हमारे ट्रेड रूट्स थे, कॉन्टैक्ट थे और हम लोग लगातार कॉन्टैक्ट में थे। लेकिन उतने पुराने समय में, उस समय में हम लोग सी के जरिए ट्रेड वगैरह नहीं करते थे। उस समय मेनली जो ट्रेड वगैरह होता था वो लैंड के जरिए होता था, जमीन से लोग आते जाते थे और ट्रेड करते थे। लेकिन जैसे जैसे समय बीता वैसे वैसे सी रूट्स मिलने लगे, मैरीटाइम रूट मिलने लगे और उसके जरिए भी कांटेक्ट होने लगा, कांटेक्ट बढ़ने लगा। कहता कि the various passes across the mountain in the north have provided passage to the ancient travellers while the ocean restricted such interaction for the long time. वही चीज कहता है कि जो हमारे नॉर्थ वेस्ट में जो हमने पहाड़ तुमको दिखाए, जो माउंटेन्स दिखाए, उन माउंटेन्स में जो पासेस थे, उन पासेस के जरिए लोग आते जाते थे और कांटेक्ट एक प्रकार से ट्रैवलर्स का बना रहता था। लेकिन सी के जरिए ये पुराने जमाने में करना मुमकिन नहीं था, पॉसिबल नहीं था। लेकिन जैसे जैसे समय बीता वैसे वैसे सी रूट्स भी खुल गए, मैरीटाइम ट्रेड भी होने लगा, वो चीजें भी होने लगी। अब यहां पर कहता है कि these route have contributed in the exchange of ideas and commodities since ancient times. In routes की वजह से, इन कॉन्टैक्ट्स की वजह से, इन ट्रेड्स की वजह से या फिर लोगों के आने जाने की वजह से बहुत तरीके के आइडियाज, बहुत तरीके के कमोडिटीज जो हैं वो India में आए भी हैं और India से बाहर भी गए हैं। समझ गए? कहता कि the ideas of the Upanishad and Ramayana, the stories of Panchatantra and Indian numerals and decimal system thus could reach many parts of the world. India से बहुत सारी चीजें हैं जो दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में पहुंची हैं और इसके साथ ही यहां पर से जो स्पाइसेस होते थे, मसलिन था, इसके अलावा दूसरे मर्चेंडाइज थे, वो सब भी India से दूसरे कंट्रीज तक पहुंचते थे इन्हीं पुराने ट्रेड रूट्स की मदद से। इसी प्रकार से बाहर से भी बहुत सारी चीजें आई हैं, जैसे कि यहां पर ग्रीक स्कल्पचर जो है वो ट्रेड रूट के जरिए ही पहुंचा। इसके अलावा जो आर्किटेक्चर का स्टाइल है डोम बनाने का या फिर minaret बनाने का, ये सब वेस्ट एशिया से हमारे देश तक पहुंचा इन्हीं रूट्स की वजह से, ठीक है।
अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे हमारे सामने अगला हिस्सा आ जाता है चैप्टर का, वो है इंडियाज neighbors. हम लोग अपने देश के neighbors की यहां पर बात करने वाले हैं। अगर हम लोग India की बात करें तो India हमारे देश में 28 स्टेट्स हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, 8 यूनियन टेरिटरीज हैं, ठीक है। उन सब देशों को, उन सब इलाकों को यहां पर तुम देख सकते हो, नक्शे में देख सकते हो। और हाँ, एक चीज और, हाँ कि कौन-कौन से राज्य से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरता है वहां पर यह भी तुम देख सकते हो, यह भी तुम ध्यान रख लो। कुल मिलाकर 8 राज्य तुमको मिलेंगे, यहां पर काउंट कर सकते हो, काउंट करके देख लो, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं। आगे यहां पर क्या कहता है, आगे यहां पर फाइंड आउट है तो फाइंड आउट की बात नहीं करेंगे, आगे बढ़ेंगे। यहां पर बेसिक क्वेश्चन है कि भाई कौन सबसे बड़ा राज्य है, कौन सबसे छोटा राज्य है, किसका इंटरनेशनल बॉर्डर नहीं है, इसके साथ ही कि, किस देश के साथ पाकिस्तान, चाइना, म्यांमार, बांग्लादेश का के साथ बाउंड्री है, ये सब तुम देख सकते हो, कोई उतनी बड़ी बात नहीं है। तो यहां पर देखिए कहता है कि India shares it land boundaries with Pakistan, Afghanistan in north west. North west direction में पाकिस्तान पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ हमारा लैंड बाउंड्री है। और इसके साथ ही अगर हम लोग चाइना, नेपाल और भूटान के साथ देखें तो इनके साथ हमारा बाउंड्री है नॉर्थ डायरेक्शन में, और साथ में म्यांमार और बांग्लादेश के साथ ईस्ट डायरेक्शन में हम लोग बाउंड्री बनाते हैं। तो जरा सा हम लोग नक्शा देख लेते हैं जिससे कि यह चीज क्लियर हो जाए। यहां पर देखो नॉर्थ वेस्ट में हमारे देश का बाउंड्री किसके साथ लग रहा है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान के साथ। यहां पर देखो पाकिस्तान के साथ तो तुमको पता है हमेशा न्यूज में आते रहता है, पाकिस्तान के साथ हमारा लैंड बाउंड्री है। लेकिन यहां पर 108 किलोमीटर, 108 किलोमीटर का बाउंड्री है हमारा अफगानिस्तान के साथ। लेकिन ये अभी हम लोगों के कांटेक्ट में नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे देश का कुछ हिस्सा जिसको कि पीओके बोला जाता है वो यहां पर पाकिस्तान ने कब्जा करके रखा हुआ है। तो जिस दिन वो हमारे देश में आ जाएगा हम डायरेक्टली यहां पर जमीन से अफगानिस्तान तक जा सकते हैं, पहुंच सकते हैं, ठीक है। और हमारे नॉर्थ डायरेक्शन में यहां पर चाइना है, यहां पर नेपाल है, यहां पर भूटान है, यहां पर हमारा ईस्ट डायरेक्शन में बांग्लादेश, म्यांमार है, यहां पर बांग्लादेश है। इसके साथ ही हमारे देश के दो सी पार्टनर्स हैं, मतलब कि एक प्रकार से उन देशों के साथ मैरीटाइम बाउंड्री हम लोग शेयर करते हैं। कौन-कौन से दो देश हैं? एक देश है यहां पर श्रीलंका और दूसरा देश है मालदीव्स। मालदीव्स लक्षद्वीप से थोड़ा सा साउथ में है, यहां पर तुम देख सकते हो। और इन देशों के साथ हम मैरीटाइम बाउंड्री शेयर करते हैं, यहां पर लैंड बाउंड्री इन दोनों देशों के साथ नहीं है, ठीक है। और आगे यही चीज कहता है कि our southern neighbours across the sea consist of two island countries, namely namely Sri Lanka and Maldives. Sri Lanka is separated from India by a narrow channel of sea formed by Palk Strait and Gulf of Mannar. यहां पर India और पाकिस्तान के बीच में जो, सॉरी, India और श्रीलंका के बीच में जो ये सी है, यहाँ पर पाक स्ट्रेट है और गल्फ ऑफ मन्नार है, यानी यहाँ पर ये वाला हिस्सा है, ये गल्फ ऑफ मन्नार है और पाक स्ट्रेट है यहाँ पर India और श्रीलंका के बीच में। और इसके साथ ही यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो Maldives islands are situated to the south of Lakshadweep island, ठीक है। India has had strong geographical and historical link with her neighbors. Look at physical map of Asia in your atlas and note how India stand apart from the rest of Asia. ठीक है, तो मैप वगैरह देखो, बहुत सारी चीजें तुमको मिलेंगी, जानकारी मिलेंगी। अब यहां पर आगे कहता है कि before 97 there were two types of state in India, the provinces and the princely state. Provinces were ruled by directly British official who were appointed by the viceroy. Princely state were ruled by local hereditary ruler who acknowledged sovereignty in return for local autonomy. तो ये एक्स्ट्रा जानकारी है, हिस्ट्री से रिलेटेड है, हिस्ट्री वगैरह में तुम इनके बारे में पढ़ोगे। वैसे मैं बता दूं कि यहां पर तुम्हारा जो ये चैप्टर है, ये चैप्टर समाप्त हो चुका है, चैप्टर कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।